नमस्कार मैं हूँ आपके साथ लकी शर्मा और आप देख रहे हैं First Byte TV एक समय था जब गरीब मजबूर थे जब उनकी आखों में शर्व और उनकी अवाज में लाचारी भरी थी पहले जरूरत के लिए ही पैसे मांगे जाते थे पर आज कुछ लोगों ने इसको पेशा बना लिया है भीक मांगना एक धंदा बन चुका है पूरा का पूरा परिवार इस घौरक धंदे में शामिल रहता है उनकी मासूमियत अब मासूम नहीं है जिसकी वज़ा से वो सड़क पर चलती जनता का जीना हराम कर देते हैं अपनी मजबूरी के लिए नहीं लेकिन अपने फाइदे के लिए हर बड़े शहर के चोराहे भिकारियों से भरे पड़े हैं जहां गाड़ियों की रफ्तार कम हुई वहां इनके कदमों ने तेजी पकड़ी हद्तों यहां हो जाती है जब पैसे ना मिलने पर या फिर कम पैसे मिलने पर ये लोगों को कोसना शुरू कर देते हैं 6-7 साल की उम्र के बच्चे गलत संगती में पढ़कर नशे करना शुरू कर देते हैं बेटी की शादी करवानी है चार दिनों से कुछ खाया नहीं मम्मी की तब्यत बहुत खराब है इलाज के लिए पैसे चाहिए ऐसे ही कुछ तरीके अपनाए हुए भिकारियों की एक टोली निकल पड़ती है जो फिर रहा चलते लोगों को रोख कर परिशान करती है लोगों को तंग करना ही इनका पेशा बन चुका है इन लोगोंने अपनी अपनी गैंग बना रखी है यहाँ दिन निकला वहाँ इन्हें इलाके बता दिये जाते हैं सुबह ही यह अपने अपने इलाकों पर पहुच कर जनता को रोक कर उल्टी सीधी दुहाईयां लगा कर उनसे पैसे मांगते हैं क्या इनके माबाप इन्हें ऐसा करने पर मजबूर कर रहे है या फिर कोई और वज़ा है इसके पीछे इसके बारे में इन ही से हमने कुछ बाते की बहुत प्रयास भी किया गया कि इन्हें इस दलदल से बाहर निकाला जा सके पर नहीं कोई तयार नहीं इनके लिए भीक मांगना काम करने से जादा असान है ये इतना गहरा दलदल है कि एक बार जो इनसान फसा फिर बाहर आना बहुत ही मुश्किल है बच्चों को किड्नाप करके उनसे भीक मंगवाते हैं लोग लेट्स मेक इंडिया बेगर फ्री ये है सच्चाई भीक मांगने के पीछे की हर चौराहे की यही कहानी है पूरे के पूरे रैकेट चलाए जा रहे है इस चीज से ना गवोर्मेंट ना ही आम जन्ता पर फर्क पड़ रहा है फर्क पड़ रहा है तो इनके भविष्य पर हमारे देश के भविष्य पर इस चीज बढ़ावा ना दे और नज़र अंदास्त ना करें इस देश को बहतर जगा बनाये नमस्काइ